नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। तो आप लोग का एचएचएम का पेपर हो गया है, ठीक है। तो आइए थोड़ा सा पेपर के बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। और जो कल पेपर है आपका Structural Mechanics, उसमें कौन-कौन से टॉपिक ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और किन से ज़्यादा न्यूमेरिकल पूछता है, किन से ज़्यादा थ्योरी पूछता है, ये मन में आप लोग के डाउट रहता है, तो उस पर भी थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे। अभी जस्ट पाँच दस मिनट इसको देखेंगे, फिर उसके बाद उसको आपको बताएंगे, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए और आप लोग उसी के अनुसार फिर अपनी तैयारी बना दीजिएगा, ठीक है। तो ये एचएचएम का पेपर है जो आज हुआ है अभी 2022 वाला, ठीक है। अगर इसमें 2023, इसमें अगर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो एक पूछा है, वैसे देखें सभी पेपर ये पूरा थ्योरी ही पूछा है, एक क्वेश्चन बस न्यूमेरिकल का न्यूमेरिकल आया है। तो ये पहले से ही बताए थे आप लोग को न्यूमेरिकल एक या दो पूछेगा, उससे ज्यादा न्यूमेरिकल पूछने वाला नहीं है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक में अगर देखें, कह रहा किन्हीं दो भाग को हल कीजिए। देखिए कोई दो भाग हल करने के लिए पूछ रहा है, यानी कि पांच पांच नंबर में होगा ये। और अगर आप इसको हल आसानी से कर सकते थे, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं थी। आप ये भी कर सकते थे कि विशिष्ट घनत्व, श्यानता और केशिकत्व क्या है, और न्यूटनियन not Newtonian में अंतर लिख दिए होंगे, और ये कुल दाब, परिणामी दाब, दबाव, दबाव केंद्र को उचित उदाहरण साथ पर, परिभाषित करिए। तो ये एकदम पूरा पढ़ाया हुआ है, अभी जस्ट मोस्ट में ही पढ़ाए थे दो दिन पहले। तो इस पर भी आप अच्छे से क्वेश्चन इसको किए होंगे अच्छा खासा, इसमें से दो भाग किए होंगे, इसमें से भी आप दो भाग अच्छे से कर सकते थे, ठीक है। इसमें भी यानी क्वेश्चन नंबर दो में भी बहुत अच्छा ये क्वेश्चन दिया हुआ था, बस ये सब डेफिनेशन दिया हुआ ही था आपके। निम्न में से कोई दो भाग हल कीजिए, वायुमंडलीय दाब, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रमाणी प्रमापी दाब, निरपेक्ष दाब, ठीक है। तो यहाँ पर वैक्यूम प्रेशर और एब्सोल्यूट प्रेशर आपको ये पूरा इसमें बताना था, ये आपस में कैसे संबंध स्थापित है, कैसे संबंधित है। तो आपको फार्मूला लिख देना था ना, जो बताए थे आपको फार्मूला दो, उसको लिखना था इसमें। लैमिनार और टर्बुलेंट प्रवाह क्या है, उदाहरण सही समझाइए, तो आपको कल ही अभी जस्ट पढ़ाए थे आपको। तो इसमें से दो भाग करना तो दो हो जाता। कल ये भी पढ़ाए थे बर्नौली का सिद्धांत, उसके अनुप्रयोग, तो सिंपल है, कुछ इसमें करना नहीं था, ठीक है। अब अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर तीन में, तो यहां से भी आप कर सकते थे इसको। क्वेश्चन नंबर तीन में अगर देखिए तो यहां पर है आर्फिस मीटर क्या है, पहला इसमें, और इसमें सिर्फ एक ही भाग करना था, दस नंबर का था, इसलिए ये थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। लेंदी क्यों होगा भाई, क्योंकि हम आपको जो है ना यहाँ पर कल पढ़ाए थे, कल ही पढ़ाए कि आर्फिस मीटर क्या है, बाकायदा फिगर के साथ भी बताए थे, और क्या कार्य सिद्धांत था वो भी बताए थे। ये वेंचुरी मीटर से कैसे भिन्न है, तो क्या करते हैं ना आप वेंचुरी मीटर और आर्फिस मीटर में डिफरेंस लिख देते, आई बात समझ में, उसमें बता देते कैसे डिफरेंट है, तो अब यह दस नंबर आपको यहाँ पर मिलता। या दूसरा कर सकते थे खुले चैनल के संबंध में समरूप और असमरूप प्रवाह की व्याख्या कीजिए, तो समान प्रवाह और जो असमान प्रवाह है उसी के बारे में यहाँ पर बताना था, ठीक है। प्रवाह की दर की गणना के लिए चेजी और मैनिंग का फार्मूला यहाँ पर लिखना था, तो फार्मूला बस ही लिखना था, V equal to C root में एम आई।
ये ना करते आप ऊपर वाला कर देते तब पर भी आपको पूरा नंबर दस नंबर यहाँ से मिल जाता। तो किए होंगे, बहुत लोग किए होंगे, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगर चार में अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो इसमें भी यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर चार में अनुक्रम पाइप में द्रव प्रवाह की व्याख्या कीजिए, ठीक है, और यह समांतर पाइप से कैसे भिन्न है, ठीक। तो ये जो है हमारा सीरीज वाला है वो पैरेलल पाइप है, सीरीज पैरेलल पाइप के बारे में बताना था, बट ये नहीं आपको बताए थे, बट आप ये कर सकते थे हाइड्रोलिक पंप से आपका क्या तात्पर्य है, तो हाइड्रोलिक पंप के बारे में लिखते, पंप का प्रयोग कहाँ पर है वो लिखते, क्योंकि दस नंबर में पूछा है तो आप इसमें अपकेंद्रित पंप और वो सब का भी थोड़ा थोड़ा बता देते, फिगर बना ये ये पंप होता है। इस द्रव प्रवाह पर इस इसके क्या प्रभाव है बताइए, तो आपको बता देना चाहिए था कि हाइड्रोलिक पंप से का क्या होता है आपका, कि पंप से जो है हमारा लिफ्टिंग वगैरह के ये करते हैं पानी वगैरह, तो ये सारी चीजें और प्रभाव क्या है वो भी आप बता सकते थे अपने मन से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करें क्वेश्चन नंबर पांच, कोई एक भाग को हल करना है तो आप इसमें आप इसमें सिंपल तरीके से सिर्फ आप क्या करते, आप केंद्रीय पंप की क्रिया विधि लिख देते और लाभ और, और हानि या उसके उपयोग भी बता देते, काम खत्म, ठीक है। ये न्यूमेरिकल करने की जरूरत ही नहीं थी, ये न्यूमेरिकल आपका वैसे आया है, टोटल हेड, ऊर्जा प्रति यूनिट भार, ये सब निकालने के लिए। तो ये न्यूमेरिकल वैसे तो शायद I think मैं वो वाला जो दिया था, लेकिन इसमें गेज दाब वगैरह है, ये न्यूमेरिकल नहीं करवाया था, बट आप ये कर सकते थे क्वेश्चन नंबर पांच आसानी से। ये किए भी होंगे, सभी लोग यही किए होंगे। आ, और अगर हम लोग अब नेक्स्ट की बात करते हैं जो पेपर आपका अभी है, ठीक है, तो Structural_mechanics, Structural_mechanics में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर जरा ध्यान दीजिएगा कि इसमें हमारे टोटल कितने टॉपिक हैं, चैप्टर कितने हैं, नौ चैप्टर हैं, ठीक है। और हम ये सब पढ़ा भी चुके हैं आपको, एप्लीकेशन पर बकायदा पढ़ाए भी थे, उसमें न्यूमेरिकल भी करवाए थे, और यूट्यूब पर भी पिछली भी वीडियो सारी पड़ी हुई हैं, और अभी जस्ट एग्जाम से पहले जब एग्जाम ने शुरू था उस पर भी पढ़ा दिए थे। आइए पहले यहाँ पर समझ लेते हैं कि कौन से चैप्टर से थ्योरी आएगा, कौन से चैप्टर से न्यूमेरिकल आएगा। देखिए प्रॉपर्टीज आप जो मटेरियल पहला चैप्टर है ये पूरा इससे आपको थ्योरी आने वाला है, ठीक है। और simple stress and stress, stress से क्या है, इससे भी आपका थ्योरी आने वाला है। न्यूमेरिकल एकाध भूले भटके पूछ सकता है, अदरवाइज बहुत मुश्किल है कि इससे न्यूमेरिकल पूछ ले, ठीक है। शियर फोर्स बेंडिंग मोमेंट से थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल दोनों आता है, ठीक है, थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल दोनों आता है, तो एक न्यूमेरिकल यहाँ पर भी आपका मिलेगा, और numerical hundred percent shear force and bending moment से आपको मिलने वाला है न्यूमेरिकल, ठीक है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया से सिर्फ आपको थ्योरी यहाँ से मिलने वाला है, ठीक है। और उसके बाद बेंडिंग स्ट्रेस इन बीम से ना तो कभी कदा पे का थ्योरी आ गया भूले भटके, तो ये उतना इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका नहीं रहता है, कभी कदा पूछ लेता है।
स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से थ्योरी नहीं पूछता है, इससे न्यूमेरिकल पूछता है, बट अभी दो साल से, पिछले दो साल से इससे कोई न्यूमेरिकल नहीं पूछा है स्लोप डिफ्लेक्शन से, ठीक है। कॉलम नंबर आठ सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इससे क्या है कि कॉलम में अगर देख चैप्टर नंबर आठ, तो इससे थ्योरी एक आध दो पूछेगा, बाकी इससे न्यूमेरिकल फिक्स है, न्यूमेरिकल फिक्स है इससे। एनालिसिस ऑफ ट्रस से सिर्फ थ्योरी पूछता है। आप कहेंगे सर इससे कौन सा चैप्टर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है? देखिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर ना आप पहला और दूसरा एकदम रट डालिए थ्योरी, ठीक है, पहला दूसरा थ्योरी के रूप में रट लीजिए, और तीसरा और उसके बाद यहां पर बेंडिंग, अरे बेंडिंग स्ट्रेस, बेंडिंग स्ट्रेस तो महत्वपूर्ण है यार, शियर स्ट्रेस भी एक चैप्टर है यहाँ पर, छठवां चैप्टर छूट गया क्या, नहीं लिखे हैं, एक छठवां चैप्टर इसमें ऐड कर लीजिए, छठवां एक चैप्टर ऐड कर लीजिए यहाँ पर, छठवां चैप्टर ऐड कर लीजिए bending shear stress in beam, sorry sorry sorry, यहां पर छठवां चैप्टर ऐड करिए शियर स्ट्रेस इन बीम। तो शियर स्ट्रेस से कभी कदापि का न्यूमेरिकल आ जाता है, लेकिन यहां पर जो बेंडिंग स्ट्रेस है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। आई बात समझ में? बेंडिंग स्ट्रेस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, फिक्स क्वेश्चन है, तो बेंडिंग स्ट्रेस को भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी स्लोप डिफ्लेक्शन अगर नहीं पढ़ेंगे तो काम चल जाए, क्योंकि एक आध क्वेश्चन कभी भूले भटके आ गया। बाकी शियर स्ट्रेस से भी क्वेश्चन नहीं आता, मोमेंट ऑफ इनर्शिया से सिर्फ वही एक दो थ्योरी आता है, ठीक है। उसके बाद कॉलम, यहाँ पर ये चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल आएगा, और चैप्टर नंबर नाइन से सिर्फ एक थ्योरी आता है, ये आएगा। तो आपके अगर बात करें ना तो chapter number one two three five eight nine, अगर ये टोटल आप एकदम रटे हैं और न्यूमेरिकल सहित, यानी कि इसका भी न्यूमेरिकल, इसका भी न्यूमेरिकल, ये भी आपका क्या है, थ्योरी तो नहीं आता है, न्यूमेरिकल ही इससे आता है। बेंडिंग स्ट्रेस क्या होता है पूछ लेता है, बट ये न्यूमेरिकल ही इससे आता है, डेरिवेशन एक है, ठीक है, एक डेरिवेशन न्यूमेरिकल, तो ये फिक्स है। तो चैप्टर नंबर आठ, चैप्टर नंबर दो, चैप्टर नंबर तीन, चैप्टर नंबर पांच, चैप्टर नंबर आठ, चैप्टर नंबर नौ, तो टोटल ये जो है हमारे कितने चैप्टर हो गए, तीन तीन छह। अगर ये छह चैप्टर नौ चैप्टर में छह चैप्टर आप एकदम तैयार कर लेते हैं, ठीक है, और तीन तरह के न्यूमेरिकल तो फिक्स है पेपर में, जैसे शियर फोर्स वाले से, बेंडिंग स्ट्रेस वाले से, कॉलम से, ये तीनों चैप्टर्स न्यूमेरिकल हर साल पूछे जाते हैं। और मैं ये चैप्टर करवाया मुझे न्यूमेरिकल यूट्यूब पर भी अपलोड है, एप्लीकेशन पर भी अपलोड है, और थ्योरी भी इसका हम करवा चुके हैं, जिसमें कॉलम की थ्योरी करवा दिए हैं और इधर आपका जो है shear force and bending moment की थ्योरी करवा दिए हैं। अब इसमें अगर बात करें प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल और सिंपल स्ट्रेस स्ट्रेन का जो है ये थोड़ा सा बचा हुआ है, तो देखते हैं अभी पीडीएफ बना रहे हैं तो आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है।
इस तरह से जैसे भी आप लोग की डिमांड होती है, अगर जरूरत होगा तो क्लास भी दे दिया जाएगा, ठीक, नहीं तो थ्योरी आपको प्रोवाइड कर देते हैं। तो आपको समझ में आ चुका होगा अब कि क्या इसमें पढ़ना है, और प्लेलिस्ट से जाके इसको पढ़ भी सकते हैं अच्छे से और इसको भी तैयार करिए। लेकिन हाँ, ये सोचिए हम केवल थ्योरी से ही पास हो जाएंगे, तो ऐसा मत सोचिएगा भैया। कॉलम और bending stress, shear force and bending moment diagram का जो न्यूमेरिकल है वो बहुत इजी न्यूमेरिकल है। सिंपल फार्मूले पर बेंडिंग स्ट्रेस और कॉलम का न्यूमेरिकल होता है, तो न्यूमेरिकल जरूर करके आइए, दस नंबर में पूछा जाता है, तो तभी आप अच्छे नंबर पाएंगे, ठीक है। तो न्यूमेरिकल ऐसा ना सोचिए केवल ये तो एचएचएम था, थ्योरी के भरोसे हो गए, एचएचएम में होता है ऐसा, बट इसमें न्यूमेरिकल आपको करना होगा, ठीक है। चलिए ओके, बाय बाय।